एक बार की बात है, एक लड़की थी जिसका नाम रिया था। रिया को फल बहुत पसंद थे, खासकर तरबूज। एक दिन उसे अपने घर के पास एक खेत मिला जिसमें चमकीले हरे तरबूज उग रहे थे। ये तरबूज बिल्कुल साधारण नहीं थे, ये जादुई थे। जब रिया ने इन तरबूजों को छुआ तो उसने एक अद्भुत एहसास महसूस किया। उसे ऐसा लगा कि वह एक स्वादिष्ट दुनिया में है। तरबूजों ने उसे मीठे जामुन और रसदार फलों के बारे में बताया। उन्होंने उसे स्वादिष्ट व्यंजनों और पेय बनाने के बारे में सिखाया। रिया अक्सर खेत में जाकर तरबूजों से बातें करती थी। उसने उन्हें अपने पसंदीदा भोजन और व्यंजनों के बारे में बताया। तरबूज हमेशा उसे सुनते थे और उसे नए व्यंजन बनाने के लिए प्रेरित करते थे। एक दिन रिया को एक खाना पकाने की प्रतियोगिता में भाग लेना था। वह बहुत घबराई हुई थी और नहीं जानती थी कि क्या बनाना चाहिए। वह तरबूज के खेत में गई और उनसे मदद मांगी। तरबूजों ने उसे एक जादुई तरबूज का टुकड़ा दिया और उसे एक स्वादिष्ट तरबूज का हलवा बनाने के लिए कहा। रिया ने तरबूज के टुकड़े को छुआ और उसके दिमाग में तरबूज का हलवा बनाने की एक स्वादिष्ट रेसिपी आ गई। रिया ने प्रतियोगिता में तरबूज का हलवा बनाया। सभी जजों को हलवा बहुत पसंद आया और उन्होंने रिया को प्रतियोगिता का विजेता घोषित किया। रिया को तरबूज के खेत के लिए बहुत प्यार था। उसने सीखा कि स्वादिष्ट भोजन बनाने के लिए जादू की जरूरत होती है, न कि महंगी सामग्री की। वह जानती थी कि जब तक उसके पास अपने दिल में खुशी और प्यार होगा, वह हमेशा स्वादिष्ट और जादुई व्यंजन बना पाएगी।